बिहार के सहरसा में एक maulana ने शर्मनाक हरकत की है, वो भी अपनी छात्रा के साथ, एक नाबालिग बच्ची के साथ। मदरसे में पढ़ने जाती थी वो छात्रा और maulana ने उसके साथ कर दिया शर्मनाक हरकत। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। ये मामला सहरसा के सदर थाना क्षेत्र की है। दरअसल तेरह वर्षीय नाबालिग बच्ची की मां दिल्ली में रहकर कमाती है और अपनी बच्ची को अपने नाना नानी के घर पर पढ़ने के लिए रखी हुई है। बच्ची गांव के ही मस्जिद में जाकर मदरसे में पढ़ाई करती थी, लेकिन उस मस्जिद के maulana यानी कि वहां के टीचर के द्वारा अपने हवस का शिकार बनाया गया उस बच्ची को। कई महीनों से इस बच्ची के साथ वह शारीरिक संबंध बना रहा था और उसे धमकी भी दे रहा था। बच्ची डर से किसी को कुछ नहीं बोल रही थी, लेकिन जब उसकी तबीयत खराब हुई तो बच्ची के परिजनों ने उसे डॉक्टर के पास ले जा करके जांच करवाया, तब पता चला कि बच्ची प्रेग्नेंट है। ये पूरे तीन महीने से कुकृत्य चल रहा था, वो भी एक शिक्षक के द्वारा, एक maulana के द्वारा। मदरसा का maulana अपनी ही छात्रा, तेरह वर्षीय मासूम छात्रा का दैहिक शोषण करता था। बच्ची को धमकाता था कि किसी से नहीं बताओगी, अपने परिजनों से अगर कह दोगी तो पूरे परिजन के साथ तुम लोगों को गांव से जाना पड़ेगा या तुम लोगों की हत्या कर दी जाएगी। बच्ची डर गई थी, लेकिन तबीयत खराब होने के बाद जब घर वाले उसे डॉक्टर के पास लेकर के गए तो पता चला कि बच्ची प्रेग्नेंट है और उसका अबॉर्शन हुआ। इस बात की जानकारी जब परिजनों को हो गई तो उन्होंने गुस्से में maulana के घर जाकर के उलाहना दिया, लड़ाई करना शुरू किया। तो maulana के परिजन भी उसके दरवाजे पर चढ़ करके उन लोगों को चेताने लगे कि तुम लोग खामोश हो जाओ, बीस हजार रुपये ले लो और मुंह बंद कर लो, अन्यथा तुम लोगों को गांव से निकाल दिया जाएगा। और बता दें कि उस गांव के सभ्य लोग, जो कि खुद को सभ्य समाज के लोग कहते हैं, वो लोग पंचायती करते हैं और पीड़ित लड़की के परिजन को ही धमकाते हैं कि पैसा मिल रहा है, पैसा लेकर के खामोश हो जाओ, maulana की इज्जत की बात है, वो एक मौलवी है, एक टीचर है, उनकी इज्जत चली जाएगी। बेशर्म सभ्य समाज के लोगों के द्वारा ये कृत्य किया जा रहा है कि पीड़ित लड़की के परिजनों को ही धमकाया जा रहा है। जब पीड़ित परिवार के ऊपर तमाम तरह के दबाव पड़ने लगे, तब पीड़ित परिवार स्थानीय थाने में जाकर के कंप्लेन दर्ज कराता है, तब कार्रवाई होती है, maulana की गिरफ्तारी होती है। पुलिस अभी आगे की कार्रवाई में लगी हुई है, जांच में लगी हुई है। ये पूरा मामला सहरसा का है, जहां पर एक maulana, एक शिक्षक मदरसे की नाबालिग लड़की के साथ महीनों से कुकृत्य करता रहा। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए deswanews के साथ। धन्यवाद।